DHEERAJ VERMAACC में आपका स्वागत है। देखते हैं class 7th exercise 10.5 का पहला सवाल, समकोण त्रिभुज कोण त्रिभुज पी क्यू आर की रचना कीजिए, जहां यम कोण क्यू बराबर 90 अंश, क्यू आर बराबर 8 सेंटीमीटर और पी आर बराबर 10 सेंटीमीटर। तो डायरेक्ट कोण तो बना नहीं देंगे, तो कोई रेखा खींचते हैं सबसे पहले। तो क्यू आर बराबर 8 सेंटीमीटर, तो 8 सेंटीमीटर की रेखा खींचेंगे सबसे पहले। इसका नाम क्या है, क्यू आर बराबर 8 सेंटीमीटर। फिर कह रहा है पी आर बराबर 10। अब ये आर पी या तो फिर पहले चाप लगा दे मान लो, क्योंकि अब हमको पी फिक्स पॉइंट तो पता नहीं कि किधर है, तो आर पी से 10 सेंटीमीटर का चाप लगा दें। या दूसरा तरीका, क्यू बराबर 90 अंश दिया है, यहाँ पर देखिए 90 अंश का दिया है, तो क्यू बराबर हम चाप ल-, ए, चांदे की सहायता से 90 अंश का कोण बनाएंगे और रेखा को बढ़ा देंगे। ठीक, अब इस रेखा पर कहीं पर बिंदु हमारा P है, कहाँ पर है ये फिक्स नहीं है, लेकिन अब देखिए पी आर 10 सेंटीमीटर, are तो ये 10 सेंटीमीटर की चाप भरेंगे या फिर हम पटरी से नाप लेंगे। देखिए ये 10 सेंटीमीटर, ठीक, या अगर हम चाप लगाते 10 सेंटीमीटर का तो ये चाप हमारा यहाँ पर काटता। जब हमारा चाप काटेगा तो वही हमारा फिक्स पॉइंट P पता चल जाएगा और हमारा, हमारा त्रिभुज निर्माण हो गया। अब देखिए इसको रचना कैसे करेंगे। तो सबसे पहले लिखेंगे सर्वप्रथम क्यू आर, क्यू आर बराबर 8 सेंटीमीटर की रेखा खींची। फिर कोण क्यू बराबर 90 अंश बनाती हुई एक रेखा खींची, एक रेखा खींची, 90 अंश का कोण बनाते हुए एक रेखा खींची। फिर आर पी बराबर 10 सेंटीमीटर का चाप लगाया जो क्यू से बढ़ी रेखा को कहाँ काटेगी, पी बिंदु पर काटेगी, क्योंकि जहाँ काटेगी वही पी बिंदु हो जाएगा। पी बिंदु पर काटेगी, काटेगी। इस प्रकार जब काटेगी वो हमारा बिंदु प्राप्त हो गया। अब हमारा ये त्रिभुज बन गया। इस प्रकार से आप लिख लोगे। एक समकोण त्रिभुज बनाना। समकोण त्रिभुज क्या होता है? जिसमें एक कोण 90 अंश का होता है, जिसका कर्ण 6 सेंटीमीटर लंबा है और एक पाद 4 सेंटीमीटर लंबा है। एक यानी पाद मतलब एक भुजा 4 सेंटीमीटर लंबी है और कर्ण कितना है? 6 सेंटीमीटर लंबा। अब अच्छे से समझना, एक भुजा देखिए 4 सेंटीमीटर लंबी दी है तो हमने को, पहले कोई भी भुजा बांध लेंगे, बनाया 4 सेंटीमीटर का, इसकी लंबाई हमने लिख दिया 4 सेंटीमीटर। अब देखिए कर्ण दिया है 6 सेंटीमीटर, ये वाला कर्ण, लेकिन देखिए समकोण त्रिभुज कह रहा है तो सबसे पहले तो एक कोण कितने का होगा? 90 अंश का, तो कोण 90 अंश का बना लेंगे, ठीक। अब ये रेखा को बढ़ा देंगे ऊपर की तरफ, इसकी कोई फिक्स माप नहीं, बढ़ा दिया। हाँ, लेकिन कर्ण की माप देखिए 6 सेंटीमीटर लंबा है तो हम 6 सेंटीमीटर की लंबाई, ये कर्ण की लंबाई फिक्स है 6, ठीक, ये 6 सेंटीमीटर और ये 4 सेंटीमीटर। हाँ, अब देखिए, अब ये हमारा बन गया त्रिभुज। सबसे पहले हमने आधार बनाया, फिर यहाँ पर 90 अंश रेखा बढ़ा दी और फिर कर्ण की नाप से ये चाप लगाया, इस प्रकार से बन गया। अब इसका नामकरण अगर कर दे, मान ले पी क्यू आर, तो अब लिखेंगे रचना। सर्वप्रथम हमने पी क्यू बराबर 4 सेंटीमीटर की रेखा खींची, फिर क्यू बराबर 90 अंश का कोण बनाती हुई क्यू आर रेखा खींची। क्यू आर रेखा खींची, लेकिन अभी हमको फिक्स नहीं पता था। फिर, फिर कर्ण पी आर, कर्ण पी आर बराबर 6 सेंटीमीटर का चाप लगाया, चाप लगाया, जो ये जो क्यू आर, जो क्यू आर को काटती है, काटती है, इस प्रकार से हमारा काटती है। अब हमको पॉइंट पता चल गया और ये हमारा त्रिभुज बन गया, इस प्रकार से हमारा बन गया।
एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज एबीसी की रचना कीजिए, जहां यम कोण एसीबी बराबर 90 अंश और एसी बराबर 6 सेंटीमीटर। तो देखिए जो भुजा दी है सबसे पहले उसको बनाएंगे। तो सबसे पहले हमको खींचना है 6 सेंटीमीटर, अच्छे से ध्यान रखना, एक, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक। हमने 6 सेंटीमीटर की रेखा खींची, ए सी बराबर 6 सेंटीमीटर रेखा खींची। फिर कह रहा है ए सी बी, ए सी बी बराबर 90 अंश, यहाँ पर हमको 90 अंश का कोण बनाना है, तो चांदे से नाप लेंगे 90 अंश और इस रेखा को बढ़ा देंगे। अब कितना बढ़ाएंगे ये चीज ध्यान रखना, जैसे ये कितना कोण बनेगा 90 अंश। अब देखिए यहाँ पर कह रहा है समद्विबाहु त्रिभुज, तो ये कर्ण होती है वो तो सबसे बड़ी भुजा होगी, क्योंकि ये जब हम 90 अंश की भुजा बनाएंगे तो ये कर्ण बनेगी। तो कर्ण क्या होती है, सबसे बड़ी भुजा होती है। तो और समद्विबाहु कह रहा है तो समद्विबाहु में क्या होती है, दो भुजाएं बराबर होंगी। तो ये 6 सेंटीमीटर है, तो ये भी हम 6 सेंटीमीटर ही रेखा खींचेंगे। ठीक। अब ये हो गया ए सी बी। अब ये 6 सेंटीमीटर रेखा खींची गई और अब इसको हम मिला देंगे तो ये हमारा समद्विबाहु त्रिभुज हो गया, जिसमें ये दो भुजाएं आपस में क्या है, बराबर। अब देखिए रचना कैसे लिखेंगे, रचना में जैसा जैसा काम किया है वो लिखेंगे। सबसे पहले सर्वप्रथम ए सी बराबर 6 सेंटीमीटर रेखा खींची, फिर, फिर कोण सी बराबर 90 अंश बनाते हुए, बनाते हुए सी बी बराबर 6 सेंटीमीटर रेखा खींची, रेखा खींची। फिर बी को ए से मिलाया, बी को ए से मिलाया। इस प्रकार से हमारे त्रिभुज का निर्माण हो गया। Exercise 10.5 the end. अगर वीडियो कहीं पर भी अच्छा लग जाए तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो हो सके तो सब्सक्राइब कर दें। लाइक सब्सक्राइब करने के लिए आपका प्रेम पूर्वक धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।